रितेश तेश मुक ने 16 साल पहले फिल्म तुझे मेरी कसम से बॉलिविड में अपनी शुरुआत की थी। रितेश और जनेलिया संग उनकी लव स्टोरी के बारे में। इसमें बहुत घमंड होगा। इससे पहले वो भाव खाये। जनेलिया ने खुद रितेश को घास नहीं डाली। रितेश ने आगे बढ़कर जनेलिया से हाथ मिला या जनेलिया हाथ मिला कर इधर उधर देखने लगी। रितेश को जनेलिया का पहली मुलकात में इतना भाव खाना अच्छा नहीं लगा। लेकिन धीरे धीरे जब उनकी शोटिंग शुरू हुई तो जनेलिया को हैसास हुआ कि रितेश वाकरी दिल के अच्छे है। दोनों के भीच दोस्ती बढ़ने लगी। सेट पर दोनों खुब बाते करते थे। भी ठीक नहीं होगा। उधर जनेलिया भी रितेश की तरब पूरी तरीके से आकरशित हो चुकी थी। ऐसा नहीं है कि इन्हें अचानक ही एक दूसरे से प्यार हो गया। ये सफर भी लंबा चला था। उन्हें एक दूसरे की दोस्ती की इतनी आदत हुने लगी क्यों एह इस दोनों का रिष्टा तो पहली फिल्म के वक्त से ही शुरू हो गया। लेकिन इन्हों ने ये ख़बर मीडिया में नहीं आने दी। ये समझ गया आखिरकार 3 फरवरी 2012 में इन दोनों ने शादी कर ली ताज़ुप की बात है कि शादी से पहले मेडिया में खुल कर इनके अफ़ेर की खबरे कभी नहीं आई शादी के सार ही महरास्ट के पुर्वमुख्य मंत्री और रितेश के पिता विलास राव देशमुख का निधन हो गया नवंबर 2014 में रितेश पहली बार पिता बने जनिलिया ने बेटे को जन दिया और अब इनके जन्दगी उसी बेटे रियान के इड़द गुपती है E24 की टीम की तरब से रितेश देशमुख को जन्दिंग की धेरोसाई शुब काम लाएँ E24 काम लाएँ